नमस्कार, बहस के इस खास कार्यक्रम एडिटर्स चॉइस में आपका स्वागत है। अब वो कहते हैं ना कि वक्त का कांटा घूमकर वहीं पर आ जाता है जहां से चला था। याद कीजिए उस समय की सरकार, जी हां यूपीए सरकार, और उस समय का एनडीए यानी कि विपक्ष, विपक्ष उस समय की सरकार, उस समय के तत्कालीन प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह से तमाम तरह के सवाल पूछ रहा था, लेकिन जवाब क्या मिला सबको पता है। अब उस समय का विपक्ष आज सत्ता में बैठा है और आज जो विपक्ष में पार्टी बैठी है वो वर्तमान सत्ता से सवाल पूछ रही है कि जवाब दीजिए। जी हां, पेट्रोल और डीजल के दाम, देश में हाहाकार मचा हुआ है कि आखिर क्यों पेट्रोल डीजल के दाम कम नहीं हो रहे हैं। सरकार की अपनी मजबूरी है, लेकिन उस वक्त भी तत्कालीन सरकार भी सत्ता में बैठी थी, उसकी अपनी मजबूरी थी। उस समय विपक्ष सवाल पूछ रहा था, आज भी सवाल पूछेगा, ऐसा क्यों है, क्यों महंगाई है? और अगर पेट्रोल डीजल के दामों में बढ़ोतरी हो रही है, लगातार हो रही है, तो इसका असर बाकी चीजों पर भी पड़ेगा और बाकी चीजों पर पड़ेगा तो हाहाकार मचेगा। विपक्ष के हाथ हथियार लगा है, हाँ राजनीतिक हथियार पेट्रोल डीजल का है, इसलिए 10 तारीख को बंद है। चर्चा करेंगे, तमाम जानकार मेरे साथ मौजूद होंगे, लेकिन सबसे पहले नजर देश की कुछ बड़ी खबरों पर। चार राज्यों के साथ तेलंगाना में चुनाव कराने की अटकलों के बीच मुख्य चुनाव आयुक्त ओपी रावत ने स्थिति साफ कर दी है। उन्होंने कहा है कि हम इसका आकलन कर रहे हैं कि क्या तेलंगाना के चुनाव चार राज्यों के साथ कराए जा सकते हैं या फिर नहीं। वहीं केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता राज्य मंत्री रामदास अठावले ने आर्थिक रूप से कमजोर सवर्णों को 25% आरक्षण देने की वकालत की है। उन्होंने कहा है कि इसके लिए आरक्षण के दायरे को 50 से बढ़ाकर 75% करना होगा और इसके लिए सभी दलों को सरकार का साथ देना चाहिए। वहीं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अखिलेश यादव की तुलना औरंगजेब से की है। योगी ने लखनऊ में पार्टी के पिछड़ा वर्ग सम्मेलन के दौरान अखिलेश पर तीखा हमला बोला है। बीजेपी सांसद साध्वी निरंजन ज्योति भी अखिलेश को औरंगजेब कह चुकी हैं। तो राहुल गांधी की कैलाश मानसरोवर यात्रा का सबूत जारी किया गया है। कांग्रेस की ओर से कैलाश पर्वत के सामने की एक तस्वीर और फिटनेस वॉच के आंकड़े जारी किए गए हैं। गौरतलब है कि राहुल ने पिछले दिनों यात्रा की तस्वीरें शेयर की थी, जो सोशल मीडिया पर फर्जी बताते हुए ट्रेंड होने लगी है।
उधर अहमदाबाद में अनशन पर बैठे हार्दिक पटेल को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। पाटीदार आरक्षण और किसानों की कर्ज माफी को लेकर वो चौदह दिनों से भूख हड़ताल पर हैं। बीजेपी उनके अनशन के पीछे कांग्रेस का हाथ बता रही है। तो दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने लाल किले के पास से दो आतंकवादियों को गिरफ्तार किया है। दोनों कश्मीर में शोपियां के रहने वाले हैं। इनका संबंध Islamic State of Jammu Kashmir से बताया जा रहा है। इनके पास से दो पिस्टल, दस कारतूस और चार मोबाइल बरामद किए गए हैं। तो पाकिस्तान आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा ने भारत को फिर गीदड़ भपकी दी है। बाजवा ने कहा है कि वो सरहद पर बहे खून का बदला लेंगे। एक तरफ तो इमरान शांति की बात कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ उनके सेना प्रमुख आग उगल रहे हैं। लेकिन आग इस देश में भी है। जी हां, पेट्रोल डीजल को लेकर पेट्रोल डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी का सिलसिला लगातार जारी है। दिल्ली में पेट्रोल उन्यासी रुपए निन्यानवे पैसे प्रति लीटर हो गया है, जबकि देश की आर्थिक राजधानी मुंबई में पेट्रोल सतासी रुपए निन्यानवे पैसे के हिसाब से बिक रहा है। और जब यह हो रहा है तो विपक्ष का सवाल उठाना लाजमी है, और विपक्ष जब सवाल उठाएगा तो सरकार से पूछेगा ही, ठीक उसी तरीके से जैसे तत्कालीन सरकार से यानी कि डॉक्टर मनमोहन सिंह से उस वक्त के विपक्ष ने पूछा था। इसलिए हम कह रहे हैं कि वक्त का कांटा घूमकर वहीं पर आता है जहां से चला था। जी हां, पेट्रोल डीजल की कीमतें रोज नए रिकॉर्ड बना रही हैं। सरकार की ओर से कोई भी राहत के संकेत नहीं मिल रहे हैं। वित्त मंत्री अरुण जेटली पहले ही उत्पाद शुल्क में कटौती से इनकार कर चुके हैं, लिहाजा जनता अब भगवान भरोसे ही है। विपक्ष सिर्फ सोशल मीडिया पर ही आवाज बुलंद कर रहा है, लेकिन अब कांग्रेस जागी है और तेल की बढ़ती कीमतों पर 10 सितंबर को हाहाकार करने जा रही है। ये बात अलग है कि वो अब तक सोई हुई थी और राहुल गांधी कैलाश मानसरोवर से सरकार के फिटनेस की जगह अपनी फिटनेस की जानकारी लोगों को दे रहे हैं। तो वहीं धरना पार्टी के मुखिया कहे जाने वाले केजरीवाल भी वैट कम करने के सवाल के जवाब में केंद्र को उत्पाद शुल्क कम करने की नसीहत दे रहे हैं। ऐसे में सवाल यह है कि आखिरकार जनता को महंगा सुर से आजादी कब मिलेगी? एडिटर चॉइस में आज हम इसी पर चर्चा करेंगे। मेरे साथ मौजूद होंगे बीजेपी के प्रवक्ता महेश वर्मा, इसके साथ साथ कांग्रेस के प्रवक्ता सुलेल, Suleman Khan, all India petrol dealers association के अध्यक्ष अजय बंसल, और हम चलेंगे पूर्व पेट्रोलियम सचिव एस सी त्रिपाठी साहब के पास। उनसे हम समझने की कोशिश करेंगे कि ये तेल का खेल आखिर है क्या। सबसे पहले बात एस सी त्रिपाठी साहब से। त्रिपाठी साहब, एक बार फिर वही कांटा आ गया है, वहीं पर समय आ गया है और समय आकर रुक गया है, और विपक्ष और देश के लोग सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर तेल कब सस्ता होगा, डीजल कब सस्ता होगा, पेट्रोल कब सस्ता होगा। और सरकार कहती है कि जनाब फिलहाल तो मुश-, मुश्किल है क्योंकि ये अंतर्राष्ट्रीय बाजारों का कमाल है और उस कमाल को हमको स्वीकारना होगा। आपसे हम समझने की कोशिश करते हैं सच्चाई क्या है।
देखिए, जब पिछली सरकार का कार्यकाल समाप्त हो रहा था 2014 में, उस समय तेल की कीमत, क्रूड ऑयल की कीमत लगभग 110 डॉलर एक बैरल थी और सरकार के टैक्सेस, केंद्र सरकार के टैक्सेस साढ़े तीन रुपये, सवा तीन रुपये डीजल पर प्रति लीटर थे और लगभग दस, साढ़े दस रुपये प्रति लीटर पेट्रोल पर थे।
हम्म।
तो उन, उन्होंने कीमतों को मॉडरेट करने के लिए अपने टैक्सेस घटाए थे और इस स्तर पर लाके रखा था।
हम्म।
रुपए की कीमत भी उस समय थोड़ी कम थी। रुपए की कीमत लगभग बासठ तिरसठ से लेके चौसठ पैंसठ रुपए प्रति डॉलर थी।
जी।
मतलब डॉलर की कीमत रुपए में कम थी आज के मुकाबले। अब जो स्थिति हुई है कि 2014 से 2017 के बीच में केंद्र सरकार ने अपने टैक्सेस काफी बढ़ाए और डीजल पर सवा तीन रुपए से बढ़ा के साढ़े कर लगभग सवा सत्रह रुपए, सत्रह रुपए प्रति लीटर कर दिया और पेट्रोल पर टैक्स बढ़ा करके साढ़े इक्कीस रुपए प्रति लीटर कर दिया।
हम्म।
तो हमारे यहाँ लगभग दस हजार करोड़ लीटर डीजल और चार से साढ़े चार हजार करोड़ लीटर पेट्रोल की खपत होती है। इस प्रकार से एक वर्ष में अगर पूरा वृद्धि का हम आकलन करें तो लगभग डेढ़ लाख से पौने दो लाख करोड़ रुपए की अतिरिक्त शुल्क केंद्र सरकार ने प्राप्त किया।
हम्म।
राज्य इस पर वैट लगाते हैं और वैट चूंकि एड वैलोरम होता है तो जब कीमतें बढ़ती हैं, चाहे वो कच्चे तेल की कीमत अधिक होने की वजह से कीमत हो या टैक्स अधिक लगाने से कीमत अधिक हो, तो उनका टैक्स भी और बढ़ता है।
हम्म।
तो इस प्रकार राज्यों को भी अतिरिक्त कर मिला और उन्होंने भी इसका लाभ लिया। अब ये बात सही है कि जो अतिरिक्त संसाधन केंद्र सरकार ने जुटाए उससे उनकी फिस्कल डेफिसिट कम हो गई। करंट अकाउंट डेफिसिट इसलिए कम हो गई कि कच्चे तेल की कीमत 110 डॉलर प्रति बैरल से घट के एक समय में 2015 के अंत में, 2016 के प्रारंभ में लगभग 30 डॉलर प्रति बैरल हो गई थी।
हम्म।
फिर बाद में थोड़ी थोड़ी बढ़ी हुई और अब इस समय फिर बढ़ गई है। तो के, केंद्र सरकार को कई लाभ हुए। ये लाभ हुआ कि करंट अकाउंट डेफिसिट कम हो गई, जिससे रुपए का अवमूल्यन नहीं हुआ। फिस्कल डेफिसिट घट गई, जिससे कि केंद्र सरकार को अतिरिक्त खर्च करने की गुंजाइश हुई और महंगाई नहीं बढ़ी, और अतिरिक्त जो डेढ़ लाख करोड़ रुपए प्रतिवर्ष की प्राप्ति हुई उसको उन्होंने अन्य अपने कार्यों में अवस्थापना सुविधा विकास कार्यों आदि में लगाया।
नहीं त्रिपाठी साहब, मैं मैं आपसे एक सवाल इसलिए पूछना चाह रहा हूं क्योंकि आप तो यूपीए में भी रहे हैं और उस वक्त आपने ये विभाग भी संभाला है, आलोचना भी झेली है।
राज्यों की भी इसमें
तो अब जो सरकार बात कर रही है कि हम ऐसा नहीं कर सकते, हम दाम नहीं घटा सकते, अंतर्राष्ट्रीय बाजारों की स्थिति है, अंतर्राष्ट्रीय असर है जिस जिस पर ये सारी चीजें निर्भर करती हैं, हम जनता को राहत नहीं दे सकते, तो क्या सरकार राहत देने की स्थिति में है या वाकई सब कुछ अंतर्राष्ट्रीय बाजारों के भरोसे?
<laughs> नहीं, देखिए, जैसा मैंने कहा उसकी कीमत जो है कच्चे तेल के मूल्य पर, डॉलर और रुपए के मूल्य पर और टैक्सेस पर निर्भर करती है।
जी।
ये बात अपनी जगह है कि कच्चे तेल की कीमत पर सरकार का कोई नियंत्रण नहीं है। डॉलर और रुपए के संतुलन में सरकार का थोड़ा रोल है, लेकिन चूंकि हमारा एक्सपोर्ट बढ़ नहीं रहा है, निर्यात बढ़ नहीं रहा है और करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ता गया है, यद्यपि कच्चे तेल की कीमत काफी कम हुई है, लेकिन उसके बावजूद हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ा है क्योंकि हमारा निर्यात नहीं बढ़ पा रहा है, सरकार उसमें कुछ अधिक कर नहीं पा रही है, इसलिए रुपए का फिर से अवमूल्यन हुआ।
हम्म। जी। जी।
तीसरी बात है टैक्सेस का। अब देखिए, एक समय ऐसा था कि टैक्सेस उसके बेस जो कीमत है, आधार कीमत है पेट्रोल और डीजल की, उससे अधिक पेट्रोल में उससे अधिक टैक्स हो गया था, 125% टैक्स हो गया था, डीजल में 90% टैक्स था।
जी।
पिछले साल इस पे काफी जन आक्रोश हुआ और शायद कुछ लोगों को याद हो कि ऐसे कार्टून भी निकले कि जो पेट्रोल पंप हैं वो जितना पेट्रोल पर कीमत वसूल करते हैं उससे ज्यादा टैक्स वसूल करते हैं, तो उन्हें टैक्स कलेक्टर क्यों ना कहा जाए।
जी।
तो इसको देखते हुए पिछले वर्ष सितंबर अक्टूबर में केंद्र सरकार ने दो-दो रुपए प्रति लीटर अपने टैक्स घटाए थे, लेकिन अभी भी जो उनका टैक्स लेवल है वो काफी ज्यादा है। हमारे जितने पड़ोसी देश हैं उनमें कहीं भी इतना टैक्स नहीं लगता है और उन सब में कई में तो ऐसा है कि हमारे ही आ, हम ही लोग, हमारी रिफाइनरीज उनको एक्सपोर्ट करके पेट्रोल डीजल देती हैं और वहां पर जो कीमतें हैं वो हमसे कम हैं।
जी। ये बड़ा सवाल है क्योंकि एक छोटा सा आंकड़ा भारतीय जनता पार्टी के हमारे प्रवक्ता साथी हैं, उनको बताना भी जरूरी होगा।
तो इसको देखते हुए।
अब महेश जी, भारत मॉरिशस को छत्तीस दशमलव तीन शून्य लीटर पेट्रोल देता है, ठीक है, और डीजल सैंतीस दशमलव शून्य छह, शून्य छह देता है। यूएई को पेट्रोल तैंतीस रुपए के आसपास दिया जाता है, हांगकांग को पेट्रोल अड़तीस रुपए के आसपास, मलेशिया को पेट्रोल छत्तीस रुपए के आसपास और सिंगापुर को पेट्रोल अड़तीस रुपए के आसपास। और मुझे लगता है ये आपको बताने की जरूरत नहीं होगी कि हमारे ही देश को, हमारे देश के लोगों को वर्तमान की सरकार पेट्रोल और डीजल किस भाव में दे रही है। सवाल तो आपसे बनता है।
नहीं नहीं, आपकी चिंता जायज़ है और हम सबकी ये चिंता होनी चाहिए। इस चिंता को हम मानते हैं कि पेट्रोलियम पदार्थ की जिस तरह से कीमत बढ़ी है वो हम सबके लिए चिंताजनक है और इसका इफेक्ट जो है हर आदमी के ऊपर पड़ना है। हम मतलब हम एक राजनीतिक, एक राजनीतिक पार्टी के नाते ये बात या राजनीतिक लोग होने के नाते ये बात नहीं कह रहे हैं, हम एक, एक भारतीय नागरिक होने के नाते हम भी उसका इफेक्ट झेल रहे हैं। लेकिन ये मानना और ये कहना कि ये सरकार कुछ नहीं कर रही है, ये सरकार, आपको एक जानकारी मैं दूं, आज भी हमारे पेट्रोलियम मिनिस्टर ने इस बात को बताया भी कि हमारा एक प्रयास सफल रहा कि हम जो ये टैक्स अभी हमारे त्रिपाठी साहब ने जो बात कही कि इसमें जो एक टैक्स स्लैब था जिसकी वजह से पेट्रोलियम पदार्थों की जो मूल्य है वो देश में जो है हमेशा जो है वो उसका जो सही मूल्य है उससे डबल टैक्स की वजह से हो जाता है।
हम्म।
तो ये कहीं ना कहीं जीएसटी काउंसिल ने इसको प्रिंसिपली मान लिया, बिकॉज कि बीजेपी की आज जो हमारी 21 राज्यों की सरकार है वहाँ हम कहीं ना कहीं इस चीज़ में सफल रहे कि भाई ये देखो ये देश हित में है। और इसके वजह से मनोज जी मुझे लगता है कि आधा जो टैक्स का जो अभी इसके ऊपर भार है लगभग 40-50 रुपये जो ये टैक्स के रूप में इससे जुड़ता है पेट्रोलियम प्रोडक्ट में, वो लगभग आधा रह जाए और इस तरह से पैसे जो है पेट्रोलियम का जो अभी मूल्य है उसमें हमें बहुत बड़ी राहत मिले। बहुत जल्दी ये खबर जो है, बहुत जल्दी ये फैसला जो है जीएसटी।
तो फिलहाल हम फिलहाल हम सुलेमान साहब से फिलहाल हम सुलेमान साहब से ये कहें कि वो चिंता व्यक्त कर रहे हैं हमारे बीजेपी के साथी, बीजेपी के नेता, उससे काम चला लें।
अब देखिए, ये मुझसे अगर आप ये कहेंगे, ये तो इन्हें देश को समझाना है।
हम्म।
जब मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री थे और जिस दिन मोदी जी चुनाव जीते या भाजपा चुनाव जीती मई 2014 में, 16 मई 2014 में, उस टाइम कच्चे तेल का दाम 108 110 डॉलर पर बैरल के रेट पे था और पेट्रोल दिल्ली में इकहत्तर रुपये बिक रहा था और डीजल गालिबन मुझे जहाँ तक ध्यान है इकसठ या बासठ रुपये था। और आज कच्चे तेल का दाम इंटरनेशनल मार्केट में तिहत्तर डॉलर है और पेट्रोल बिक रहा है दिल्ली में अस्सी रुपये और डीजल बिक रहा है बहत्तर रुपये। टैक्सेस तीन रुपये छियालीस पैसे थे मई 2014 में डीजल पे central excise duty, आज वो पंद्रह रुपये तैंतीस पैसे हो गई है, चार सौ परसेंट की बढ़ोतरी उसमें हो गई है।
हम्म।
और पेट्रोल पे central excise duty नौ रुपये बीस पैसे थी, आज उन्नीस रुपये अड़तालीस पैसे हो गई है। चार साल में मोदी जी के कार्यकाल में बारह बार central excise duty केंद्र सरकार ने बढ़ाई है।
हम्म।
तो जहाँ 200 परसेंट की ड्यूटी केंद्र सरकार ने पेट्रोल पे बढ़ा दी और 400 परसेंट की duty central excise taxes diesel पे बढ़ा दिए, और उसके बाद कहते हैं चिंता नहीं करना चाहिए। इस डीजल और पेट्रोल और बतौर ख़ास डीजल पे जिस तरह से दाम बढ़ रहे हैं उसका इफेक्ट आम नागरिक की ज़िंदगी पे जाता है। और देखिए इस सरकार में जीडीपी बहुत बढ़ रहा है। अब आप सोचेंगे मैं क्यों कह रहा हूँ जीडीपी, जीडीपी के मायने हैं गैस, डीजल और पेट्रोल। इसी तरह गैस के सिलेंडर का हाल है, तो दुगने दुगने दाम हुए जा रहे हैं टैक्सेस के और, और मुख्तलिफ चीज़ों के। और उसके बाद सरकार कहती है international international crude oil prices down हो गए चार साल में तकरीबन तीस परसेंट। जो मनमोहन सिंह जी का आप निकालेंगे एवरेज उनके दस साल का जो कार्यकाल था या मोदी जी का जो चार साल का है, तो crude oil prices thirty percent down हुए हैं।
हम्म।
जहाँ तक रुपए के मुकाबले डॉलर, डॉलर के मुकाबले रुपए में गिरावट आई है, इसका भी सरकारी जवाब देगी। जैसा अभी आपके विशेषज्ञ कह रहे थे कि सी ए डी बढ़ गया है, current account deficit. Current account deficit क्यों बढ़ा है? क्योंकि एक्सपोर्ट तो हो नहीं रहा है, एक्सपोर्ट में गिरावट है, इंपोर्ट हो रहा है। जब इंपोर्ट बढ़ता है और एक्सपोर्ट कम हो जाता है तो सी ए डी बढ़ जाता है, उससे नेचुरली रुपए में गिरावट आएगी।
जी।
तो ये भी सरकार की विफलता है कि एक्सपोर्ट आपका क्यों कम हुआ और इंपोर्ट क्यों बढ़ा। और हद ये हो गई क्या आपको एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स इंपोर्ट करना पड़ रहा है? और उसका भी बुरा हाल है, इसीलिए एग्रीकल्चरल ग्रोथ का, इंडस्ट्रियल ग्रोथ का बुरा हाल है। और सबसे बड़ी बात जो आपने मनोज जी पूछी कि विदेशी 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 मुल्कों को आप दे रहे हैं, पेट्रोल दे रहे हैं सैंतीस रुपये में और डीजल दे रहे हैं चौंतीस रुपये फॉरेन कंट्रीज़ को, अमेरिका को, ऑस्ट्रेलिया को, मलेशिया को, आप चौंतीस सैंतीस रुपये उन्हें आप दे रहे हैं तेल, डीजल और पेट्रोल, और देश में आप अस्सी रुपये और पिचासी रुपये बेच रहे हैं। ये कौन सा इंसाफ है भारत के साथ?
ये त्रिपाठी,
इसीलिए कांग्रेस पार्टी मंडे को भारत बंद का ऐलान करती है और सुबह नौ से तीन बजे तक पेट्रोल पंपों पे हम सारे देश में धरना देंगे, जिससे और लोगों को, आम नागरिकों को असुविधा नहीं हो। हमें लगता है हम सरकार से कहते कहते थक चुके हैं चार साल में कि जनता के साथ अत्याचार मत करिए। ग्यारह लाख करोड़ आपने टैक्सेस में एक्सेसिव टैक्सेस डाल के जनता से लूटे हैं और मुझे लगता है कि मंडे का जो बंद का हमारा ऐलान है उससे कुछ सरकार की आंखें खुलेंगी और जनता को राहत मिलेगी।
महेश जी,
और अब इतना लेट हो चुका है,
हाँ मनोज जी,
महेश जी, आप आप विपक्ष को, आप
मुझे लगता है जनता के कुछ ही दिन गिनती
हाँ
राहुल गांधी को, आप कांग्रेस को विदेशों की तुलना करता है कि विदेशियों के हितैषी हैं, पाकिस्तान के हितैषी हैं, लेकिन लेकिन देश के लोगों को आप पेट्रोल डीजल किस दाम में दे रहे हैं और हमारे पड़ोसी देशों को किस दाम में दे रहे हैं, थोड़ा सा इस पर बीजेपी के नेताओं को, कार्यकर्ताओं को नजर नहीं डालनी चाहिए?
देखिए, ये जो पहले तो मैं इनकी बात का जवाब दे दूं, ये जो सुलेमान साहब जो कह रहे थे, इनके ऊपर भी वही चीज़ लागू होता है जो ये अभी बोल रहे हैं।
हम्म।
2012, 12 सितंबर 2012 को ये भूल गए जब बहत्तर रुपया रेट था, और जिस तरह की ये बात कह रहे हैं कि
नहीं, बहत्तर रुपए उस टाइम इंटर डॉलर का क्या,
अरे इसीलिए तो इनकी सरकार चली गई
सुनिए, मैं, मैं अभी
Oil Prices क्या थे?
महेश जी, इसलिए इनकी सरकार चली गई।
आपको करेक्ट कर दूं, नहीं नहीं सुनिए, मैं आपको करेक्ट कर दूं,
इन्हीं मुद्दों के जरिए आपने देश भर में आंदोलन किया।
सुनिए सुनिए, देश भर में हमने आंदोलन इस बात के लिए नहीं किया, हमने देश भर में आंदोलन इस बात के लिए किया कि ये जो पैसे लेकर आए, ये जो पैसे उस समय चार्ज कर रहे थे, जो अनाज के बदले में ये तेल लेके आ रहे थे, आ, नहीं नहीं, उस समय नटवर सिंह, नटवर सिंह जी का प्रकरण आपको याद है?
नहीं नहीं, उस टाइम क्रूड ऑयल का दाम 140 डॉलर होता था, 130 डॉलर होता था पर बैरल। आज सत्तर और पिछहत्तर रुपए होता है, पैंसठ रुपए, पैंसठ डॉलर होता है, सत्तर सत्तर डॉलर होता है, तब आप अस्सी रुपए का पेट्रोल बेच रहे हैं। डॉक्टर मनमोहन सिंह जी 140 डॉलर पर बैरल रेट होता था तो पेट्रोल का दाम सत्तर रुपए होता था, आज तिहत्तर डॉलर में आप अस्सी रुपए का पेट्रोल बेच रहे हैं।
अरे सुलेमान साहब, नटवर सिंह का सुनिए, आपके नेता विदेश मंत्री थे, उन्होंने नहीं नहीं, विदेश मंत्री इराक में, इराक में जाके अनाज के बदले में तेल घोटाला कहा, आपको याद नहीं है?
तो ये बड़ा फर्क है, ये मत कहिए तीस चालीस परसेंट गिरावट है, उसके बाद भी आप लूट मचाए हुए हैं।
नहीं नहीं, आपको याद नहीं है।
और ये ये कोई एक स्पेसिफिक वर्क को नहीं हिट कर रहा है, ये देश के हर आदमी को हिट कर रहा है, इसको समझिए।
आप लोग, आप सुनिए, आप लोग इतना जल्दी भूल जाते हैं, क्यों भूल जाते हैं भाई? आप देश, आप एक देश के नागरिक हैं, आप कांग्रेसी बाद में हैं, आप एक देश के नागरिक हैं, आप उस नाते क्यों नहीं बात करते हैं?
आप ये समझ लिए आपकी जो भी उम्मीद बची थी, वैसे भी आपके जुमले सारे वादे जुमले साबित हुए हैं।
ये मनमोहन सिंह जी का फैसला था जो अभी लागू किया गया है कि जो क्रूड ऑयल आएगा और उसमें टैक्स जो, जो टैक्स जुड़ेगा उसके बाद जो पैसे आएंगे उसके अकॉर्डिंग रेट फिक्स होता है।
और पेट्रोल डीजल में जिस तरह से आपने टैक्सेशन एक्सेसिव किया है, ये आपके समझ लिए दिन कुछ ही बचे हैं गिनती के।
तो फिर मनमोहन सिंह
आपने,
नहीं नहीं टैक्स, अरे भाई मनमोहन सिंह जी
प्रधानमंत्री क्यों नहीं है?
आप 10 साल,
महेश
ने कैसे कंट्रोल
आप 10
जी, मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री क्यों
कर लिया, ये जवाब
साल से,
नहीं है?
दें आप।
आप 10 साल में एक बार भी पेट्रोलियम पदार्थ नहीं बढ़ा।
आपने इतना एक्सेस टैक्स कर दिया, इसी वजह से इतना दाम है।
आप देश में पेट्रोल डीजल महंगा बोलेंगे और कहेंगे कि ये मनमोहन सिंह की नीति थी जो हमने लागू की है।
नहीं साहब,
बताइए,
ये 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 जवाब आपका ठीक नहीं है जी।
मनोज जी, मैं करेक्ट कर देता हूं आपको।
चार सरकार आपके दिन खत्म होने वाले हैं, अभी तक आप मनमोहन सिंह को कोस रहे हैं।
आपने अभी ये कहा मनोज जी, आपने अभी ये कहा कि ये सरकार कोई इनिशिएटिव नहीं ले रही है, उसका जवाब मैंने आपको ये दिया
सरकार का कार्यकाल आपका खत्म होने वाला है।
है, अभी तक
नहीं, मैंने ये नहीं
मनोज जी कि
कांग्रेस और मनमोहन सिंह की गलतियाँ निकाल रहे
कहा कि सरकार कोई
नहीं नहीं, आपने
हैं।
इनिशिएटिव नहीं ले रही है, मैंने ये कहा, आपने कहा कि ये डॉक्टर मनमोहन सिंह की नीति है कि हमने उसे लागू किया है, इसलिए देश की जनता को महंगा डीजल पेट्रोल मिल रहा है।
कहा कि सरकार कोई इनिशिएटिव नहीं ले रही है। साहब, हमने ये कहा, ये मैकेनिज्म एक दिन में सुनिए, आप इस मैकेनिज्म को एक दिन में मनोज जी खत्म नहीं कर सकते हैं। स्टेट का जो सब्जेक्ट है वो हमारे हाथ में नहीं है।
साढ़े चार साल हो गए आपको, एक दिन की बात नहीं, साढ़े चार साल हो गए सरकार को आपकी।
कि आप आप गोवा में सुनिए, आप ये ये पंजाब में है ना, कर्नाटक में है ना, वहां ये टैक्स खत्म कर दें, है हिम्मत? नहीं कर सकते हैं ये, नहीं कर सकते हैं।
हाँ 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 बता, जवाब देता हूं ना, लाइए जीएसटी में, हम तो कह रहे हैं पहले जुलाई से 21 स्टेट्स में आपकी सरकार है, जीएसटी के अंदर लाइए पेट्रोल डीजल, आपको क्या तकलीफ है?
गोवा में हमने करके दिखाया है, गोवा में, गुजरात में हमने करके दिखाया है, इनमें हिम्मत नहीं है। जिस स्टेट की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है वहां ये हो नहीं सकता।
आपने कितनी स्टेट्स में 21 राज्यों में आपकी और आपके सहयोगी दलों की सरकार है, कितने राज्यों में आपने कम कर दिए?
जहां टैक्स मैनेजमेंट को अच्छे से चलाया जा सकता है, किया जा सकता है, वहां ये करे ना, है हिम्मत?
21 राज्यों में भाजपा और भाजपा के सहयोगी दलों की सरकार है, कितने स्टेट्स में आपने स्टेट टैक्स कम कर दिया?
कांग्रेस में अगर हिम्मत है तो पंजाब और कर्नाटक में करके दिखा दें।
सेंट्रल टैक्स तो आप बढ़ा ही रहे हैं, स्टेट टैक्स भी आप अपने राज्यों में खत्म नहीं कर रहे हैं।
अरे साहब, सेंट्रल टैक्स की बात आप सुलेमान साहब जो कह रहे हैं वो कहीं नहीं बढ़ा है, वो वहीं का वहीं है।
कांग्रेस की दो स्टेट्स में सरकार है, उस पर आप सवाल पूछ रहे हैं और हम कहते हैं आप जीएसटी के अंदर लाइए पेट्रोल डीजल को और टैक्सेस को हाईएस्ट स्लैब के भी नीचे ले आइए, बहुत अच्छी राहत मिलेगी।
आप गलत, आप गलत बोल रहे हैं, आप गलत बोल, आप जीएसटी काउंसिल में जाके ये क्यों नहीं, अरे आप सुलेमान साहब, आप इतने ही सच्चे थे तो जीएसटी काउंसिल में आपके मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह, कुमारा स्वामी, आपके और जो मुख्यमंत्री है, अब तक क्यों नहीं बोले कि इसको जीएसटी के 28 परसेंट में लाना चाहिए ताकि 50 परसेंट से 28 परसेंट हो जाएगा, जनता को अपने आप राहत मिल जाएगी।
उसमें भी नहीं चाहते, उसके लिए भी आपको कांग्रेस की जरूरत नहीं है। दो तिहाई देश में आपकी, तीन चौथाई देश में बल्कि आपकी सरकार है, 21-22 राज्यों में आपकी सरकार है। आप जीएसटी के अंदर भी खुद ला सकते हैं और जिन स्टेट्स में आपके 21 स्टेट्स में सरकार है वहां स्टेट टैक्स आप कम कर सकते हैं। केंद्र में आपकी सरकार है वहां आप टैक्सेस खत्म कर सकते हैं। कांग्रेस को कोसना बंद करिए। अब लोग आपसे सवाल पूछ रहे हैं, साढ़े चार साल हो गए आपको, 21 राज्यों में आप हैं, केंद्र में आप हैं, कहां तक आप बेवकूफ बनाएंगे लोगों को?
हम कांग्रेस को कोस नहीं कर रहे हैं, हम तो आपने हमें कहा उसका हम जवाब दे रहे हैं। अब सुनिए, अब राहत की बात सुन लीजिए, अब राहत की बात सुन लीजिए मनोज जी की उस बात को कि हम तैंतीस रुपया, हमें अट्ठाईस रुपया में मिलता है या उनतीस रुपया में कोई चीज़ मिलता है, उसके ऊपर टैक्स लग के जो बनता है वो ये किया जाता है। हम चौंतीस रुपये में बाहर दे रहे हैं या तैंतीस रुपये में हम बाहर दे रहे हैं, हम अंडर प्राइस नहीं दे रहे हैं,
क्यों दे रहे हैं,
हम, हम, हमारा, हमारा हम उस कोटे से दे रहे हैं, हमें हमारी जरूरत है इसलिए दे रहे हैं, हमारे हित में होगा इसलिए दे रहे हैं।
क्यों दे रहे हैं? अरे भैया देश को लूट रहे हैं और बाहर आप अंडर प्राइसिंग कर रहे हैं, ये तो बहुत ही बेशर्मी की बात है आपके लिए।
आप, आप पूछिए ना, आप पार्लियामेंट में पूछिए अपने लोगों से, ये टेलीविजन पे जो आप पूछ रहे हैं अपने लोगों को कहिए ना, एक आरटीआई लगाएं, हम उनको जवाब देते हैं।
देश को आप दे रहे हैं अस्सी रुपए और विदेशों को दे रहे हैं आप सैंतीस रुपए, ये कौन सी बात हुई?
अरे आप साहब कैसी बात आप कर रहे हैं, आप हमसे पूछ रहे हैं, आप पार्लियामेंट में आइए ना।
क्यों कर रहे हैं आप ये? ना
आपने कभी आपके राहुल गांधी जी को ये समझ आया जो ये मनोज जी पूछ रहे हैं, ये जो मनोज जी पूछ रहे हैं, राहुल गांधी जी कभी पार्लियामेंट में किसी कांग्रेस के नेता ने उठाई ये बात कि कांग्रेस के किसी नेता ने ये बात उठाई कि हम मॉरिशस में क्यों दे रहे हैं, हांगकांग में क्यों दे रहे हैं?
ना पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट का जब आप लोग सवाल उठा रहे हैं पार्लियामेंट, आप लोग पार्लियामेंट में बहस करते हैं। पहली सरकार है जो पार्लियामेंट ब्लॉक करती है सरकार में रहते हुए, पहली पार्टी है। विपक्ष अक्सर ब्लॉक करा करता था, जब कांग्रेस की सरकार थी तब आप ब्लॉक करते थे, अपोजिशन करते थे।
अरे साहब आप फिर वही बात, मैं कह रहा हूं कि जो बात ये मनोज जी उठा रहे हैं, इस बात को पॉलिटिकल पार्टी के अपोजिशन के अपोजिशन के पार्टी अपोजिशन अपोजिशन पार्टी के नाते आपने कभी ये बात पूछी?
अब सरकार में बैठ के भी अपनी सरकार, आपकी पार्टी की सरकार है, तब भी पार्लियामेंट आप नहीं चलने देते हैं। पार्लियामेंट की बात मत करिए आप ना, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में आप बिलीव करते हैं। अपोजिशन नहीं, आप पावर में है पार्टी,
राहुल गांधी जी ने पूछी,
चलिए मैं मैं
आप खुद ही
सोनिया गांधी
अजय बंसल साहब
पार्लियामेंट नहीं चलने
जी ने
के पास
देते। हमने
पूछी?
चलता हूं। अजय बंसल साहब जो कि पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन के अध्यक्ष भी हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। बंसल साहब, हमने दोनों लोगों की प्रतिक्रिया को सुना, क्या आपको लगा कि सरकार में बैठी उस समय की कांग्रेस जो जवाब देती थी वही जवाब आज बीजेपी दे रही है, और बीजे जो कांग्रेस सवाल आज पूछ रही है वही सवाल उस समय की एनडीए और बीजेपी पूछ रही थी। दोनों में कोई अंतर है? आपसे पूछना चाहता हूं,
देखिए, मैं कोई पॉलिटिकल आदमी नहीं हूँ और इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि ये बीजेपी और कांग्रेस कर रही है।
इसलिए मैं पूछ रहा हूं आपसे।
मैं अपने डीलर्स का हाल आज बता दूं कि ना ये कांग्रेस और ना बीजेपी ऐसे को जो नहीं नहीं, वहाँ हमारा तो बहुत बुरा हाल है, क्योंकि जो गुस्सा है वो हमारे पंपों के साठ हज़ार डीलर्स को सहना पड़ रहा है, क्योंकि ना तो वो कांग्रेस के किसी नेता के पास जा रहे थे और ना भी बीजेपी के कोई नेता के पास जा पा रहे हैं।
जी, उनका भी बुरा हाल है क्या? बहुत बढ़िया, क्या बात है। हम्म।
वो जो आते हैं और पेट्रोल का जो गुस्सा है वो सबसे पहले मेरे उस लड़के पे और उस स्टाफ पे उतारते हैं जो कि पेट्रोल भर रहा है, जो कि हमारे लिए एक बहुत बड़ा सरदर्द बन गया है कि जब वो भरते हैं और उनको दिखता है कि हर रोज़ बीस या तीस पैसे बढ़ रहे हैं, वो हमें एक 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 बेचारे एक बड़ी आ, बड़ी मार्मिक नज़र से देखते हैं कि जहां पर मैं 500 का पेट्रोल लेता था वो जब मेरे पास 10 लीटर आता था, आज वो घटकर 8 लीटर रह गया है।
हम्म।
और मैं जो 100 किलोमीटर चलता था आज घटकर 60 लीटर, 60 किलोमीटर, 100 किलोमीटर के बजाय 60 किलोमीटर रह गया है।
हम्म।
और उसके अंदर उसके शक भी हम पे ही जाते हैं कि हमने पता नहीं क्या कर दिया है। तो आज मानेंगे नहीं, करीबन दस, दस, लास्ट दस पंद्रह दिन में करीबन 5 से 10 प्रतिशत के करीब हिंदुस्तान के पंपों की सेल गिर गई है।
हम्म।
और क्योंकि हम तेल बेचते हैं और हमारा व्यापार तेल बेचना है, और तेल बेचकर ही हम लोग जो हमारे 12 लाख लोग हैं उनके परिवारों को चलाते हैं, और 12 लाख तो जो लोग डायरेक्ट काम करते हैं, इनडायरेक्ट बहुत से लोग काम करते हैं, तो इस, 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 इस ट्रेड के अस्तित्व का सवाल रह जाता है। बात जैसे कि एक बीजेपी के प्रवक्ता कह रहे हैं कि साहब आप, आप 3 स्टेट में घटाइए, ये 21 स्टेट में बैठे हैं, वो 3 स्टेट में बैठे हैं। बात है कि कौन बड़ा है, कौन आगे बढ़ेगा, कौन आगे बढ़ के ये काम करेगा, तेल घटाए। मैं तो इस बात को देख रहा हूं कि आप घटाए कोई घटाए, घटना चाहिए तेल का दाम घटाने के घटाना चाहिए, घटना चाहिए।
हमने तो घटाया है,
और ये, ये, ये दोनों ही मानते हैं, ये दोनों ही मानते हैं कि घटना चाहिए, तो इनको दोनों टेबल पे आकर और देश हित में इस तेल को तुरंत घटाना चाहिए।
घटाया है।
त्रिपाठी साहब के पास मैं चलूंगा।
आप
त्रिपाठी साहब, अंतर्राष्ट्रीय बाजारों का जिक्र किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि वहां पर जो क्रूड ऑयल की स्थिति है उसी के हिसाब से देश में पेट्रोल तय होता है। मुझे लगता है कि पता नहीं मैं सही हूं या गलत हूं, लेकिन जो समझौते तेल कंपनियों से होते थे अंतर्राष्ट्रीय बाजारों के, उनमें जो एग्रीमेंट उनके साथ होता था वो या तो तीन साल में या डेढ़ साल के लिए होता था, और उस वक्त जो रेट तय होता था वही रेट डेढ़ साल तक या तीन साल तक रहता था, चाहे बाहर की स्थिति कुछ भी हो। क्या ऐसा है वाकई? केवल पंचानवे प्रतिशत तेल ऐसे ही खरीदा जाता था, पांच प्रतिशत जो तेल है, जो रिक्वायरमेंट है, वो अंतर्राष्ट्रीय बाजारों के दाम के ऊपर नीचे उनको देखते हुए खरीदा जाता है। क्या मैं सही हूं?
नहीं, अब आजकल ऐसा नहीं है, केवल क्वांटिटी सप्लाई का कॉन्ट्रैक्ट होता है और दाम जो है वो एक बेंचमार्क है, जैसे ब्रेंट क्रूड है, दुबई क्रूड है, उन बेंचमार्क से डिटरमिन्ड होता है।
जी। हम्म।
और ये इसलिए उस जब वो तेल चलता है तो उस दिन का जो बेंचमार्क है उस पर डिटरमिन होता है, इसलिए वो तो कीमत बढ़ती घटती है। लेकिन इसका आंकड़ा मैं आपको बता दूं, क्रूड ऑयल की कीमत आज के दिन भी प्रति लीटर करीब इकतीस बत्तीस रुपए है और 20 परसेंट से ज्यादा कोई रिफाइनरी में खर्च नहीं होता है।
जी। हम्म। हम्म।
उनके प्रॉफिट निकाल दीजिए तो भी तो सैंतीस अड़तीस रुपए से ज्यादा लागत है ही नहीं। उसके बाद जो है वो और मार्जिन है रिफाइनरी की, साढ़े तीन रुपए प्रति लीटर, तीन रुपए तिरसठ पैसे प्रति लीटर शायद पेट्रोल पर और ढाई रुपए प्रति लीटर डीजल पर कमीशन है डीलर्स का।
हम्म।
सरकार ने जब तेल के दाम कम हुए 2014 से लेके 2017 तक, तो उन्होंने सबसे पहले तो टैक्स लगा के अपने खजाने की स्थिति को सुधार किया, फिर उसके बाद तेल कंपनियों के मार्जिन बढ़ाए और डीलर्स के कमीशन बढ़ाए, कंज्यूमर का सबसे अंत में ख्याल देखा।
हम्म। हम्म।
तो अब वो जब तेल की कीमतें बढ़ रही हैं तो उसी हिसाब से बढ़ती जा रही हैं। तो जब तक इसमें इन तीनों चारों चीजों पर ध्यान नहीं होगा कि केंद्र और राज्य अपने टैक्सेस कुछ कम करें, डीलर्स के कमीशन में भी इस समय थोड़ी सी गुंजाइश हो सकती है, रिफाइनरी के मार्जिन में भी गुंजाइश हो सकती है, तो थोड़ा तभी कम होगा। अब सबसे बड़ी बात यह है कि एक साल से ये लोग बात कर रहे हैं हम जीएसटी में ले जाएंगे, लेकिन केंद्र और राज्य दोनों एक दूसरे के ऊपर लांछन लगा रहे हैं कि वो नहीं तैयार है और ये दोनों नहीं करना चाहते हैं।
हम्म।
इन दोनों की स्थिति यह है कि ये इतने ज्यादा इस पर निर्भर है अपने राजस्व खजाने को भरने में और अपने खर्चे को नियंत्रित न करने के कारण, और इतना आसान है ये टैक्स, इसमें कोई टैक्स कलेक्शन में कोई खर्चा नहीं होता है, इसमें कलेक्शन में चोरी की गुंजाइश नहीं है, तो केंद्र और राज्य दोनों ही इसमें बड़ी आनाकानी करते हैं कि इसको किसी तरीके से कम किया जाए।
महेश जी, देश के पूर्व पेट्रोलियम सेक्रेटरी हैं त्रिपाठी साहब, और उन्होंने बता दिया कि सब कुछ लगा लीजिए, रिफाइनरी का खर्चा भी जोड़ लीजिए, तैंतीस चौंतीस पैंतीस रुपए से लीटर ज़्यादा बिकना नहीं चाहिए। मुझे 2014 में एक नारा याद आता है, बहुत हुई महंगाई की मार, अब की अब की बार मोदी सरकार।
नहीं, वो तो खैर आप जो कुछ भी अभी हाल मतलब जो आप कह रहे हैं मनोज जी, ये आपकी चिंता मुझे बड़ा स्वाभाविक लग रही है।
हम्म।
ये कोई हकीकत है जिसको आप भी समझ रहे हैं, मैं भी समझ रहा हूँ कि भाई पेट्रोलियम की कीमत बढ़ी है और इसका इम्पैक्ट जो है हमें कहीं ना कहीं महंगाई के रूप में भी झेलना पड़ेगा। इसमें कोई, इससे हम इस बात को कहने में, लेकिन इसके ऊपर कंट्रोल ये कोई सरकार ने, ये कोई आर्टिफिशियल हमने कोई अपने तरफ से हमारी कोई इसमें गलती है या आप ये कह लीजिए अगर पॉलिटिकल ब्लेम गेम ना हो तो एक आंकड़ा अगर आप कहें तो मैं आपको आपके सामने रखता हूं। हो सकता है ये त्रिपाठी जी, ये त्रिपाठी जी भी उससे सहमत हो, जो कि मैं समझता हूं कि एक मैं अभी उसको देख रहा था तो ये जो क्रूड ऑयल है आजकल जैसे यूरोप अमेरिका में जो है कड़ाके की ठंड रहती है तो क्रूड ऑयल का कंजम्पशन वहाँ ज़्यादा रहता है।
हाँ प्लीज बताइए। हम्म।
ये भी एक कारण माना जाता है। मैंने यही कहा कि पॉलिटिकल ये ब्लेम गेम की बात ना करके समस्याओं के एक जो आ, समस्याओं के ऊपर जो एक फोकस करने वाली बात है वो भी एक हो सकती है कि जब कंजप्शन इंटरनेशनली ज़्यादा कोई चीज़ कंज्यूम हो रही है और डिमांड ज़्यादा वो डिमांड ज़्यादा है, सप्लाई कम है, तो उस अवस्था में भी, उस स्थिति में भी रेट बढ़ना स्वाभाविक है।
अच्छा, ये ये सब यूरोप में ठंड पड़ा करती थी जब कांग्रेस की सरकार थी, चार साल से ये बर्फ ठंड
एक दूसरा कि ईरान और यूएस कन्फ्लिक्ट जो है, जो डॉलर को बढ़ाया है, तो ये सारी चीज़ें हमें कहीं ना कहीं हमारे ऊपर इम्पेक्ट डाली है। हमारा जो एक मैकेनिज्म है, जो सिस्टम है, हमने अभी वही रखा हुआ है जो पूर्व में हमारी सरकार करती आ रही है। अब उसमें बदलाव की जहां तक बात है, जिसकी मैंने आपको आपसे जो इंफॉर्मेशन
नहीं ठीक है, क्योंकि मैं सुलेमान साहब से आपके सवाल का जवाब लूंगा तो पॉलिटिकल ब्लेम गेम हो जाएगा, इसलिए त्रिपाठी साहब से ही पूछता हूं।
नहीं, मैं पूछ
त्रिपाठी साहब, महेश जी ने जिन बातों का तर्क दिया महंगाई को लेकर, परेशानियों को लेकर, सहमत हैं आप? इसलिए महंगा है।
देखिए, क्रूड ऑयल की कीमत बढ़ी तो है और जो उन्होंने बातें कही वो अपनी जगह सही हैं कि ईरान की कठिनाई, वेनेजुएला की कठिनाई, इन सब कारणों से क्रूड ऑयल की कीमत जो जो 50 डॉलर और एक समय तो 30 डॉलर तक आ गई थी, वो 50 और 60 के बीच में काफ़ी दिनों तक थी। पिछले साल भर से वो 60 से बढ़ने लग गई है और इस समय 70 से 75 के बीच में आ गई है, 75 के आसपास ज़्यादा देर तक रह रही है। ये बात अपनी जगह सही है, लेकिन ये भी सही है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में जो है वो क्रूड ऑयल इससे अधिक कीमत पर रह चुका है। 140 डॉलर तक चला गया था और 2014 तक तो वो 105 110 डॉलर था। और जब हमें लाभ उसका हुआ, जब वो 30 डॉलर तक आ गया तो हमें काफी लाभ हुआ। अब क्रूड ऑयल की कीमत पर हमारा नियंत्रण नहीं है, लेकिन अन्य चीजें जो हमारे नियंत्रण में हैं उन पर हमें विचार करना चाहिए और देखना चाहिए कि इसे कैसे हम ज़्यादा मॉडरेट कर सकते हैं, इसकी कीमतों
सुलेमान जी,
मैं
को अपने
महेश महेश जी ने जिन
मैं तो
देश में ज़्यादा
बातों को कहा उसका जवाब।
मैं तो सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ, अभी बीजेपी के प्रवक्ता एक और रीज़न बता रहे थे, गैर सियासी बात कह रहे थे, नॉन पॉलिटिकल बात कह रहे थे।
कैसे मॉडरेट कर लें, क्योंकि हमारे पड़ोसी देश।
वो कह रहे थे यूरोप में बड़ी ठंड पड़ती है और बर्फ़ भी पड़ती है, उसकी वजह <laughs> वजह से क्रूड ऑयल के दाम बढ़ जाते हैं। मैं पूछना चाहता हूँ, बर्फ़ यूरोप में चार साल से पड़ना शुरू हुई है, ठंड या कंजम्पशन यूरोप में चार साल से हुआ है जब से मोदी जी आए, या दस साल पहले भी कांग्रेस के टाइम में भी होता था?
नहीं नहीं, ये ये सुलेमान साहब, सुलेमान साहब, सुलेम सुलेमान साहब, सुलेमान साहब, ये मैं बात इसलिए कहा, मनोज जी, मनोज जी मैंने ये बात इसलिए कही, मनोज जी ये बात मैंने इसलिए कही कि कहीं आप इस बात को लेकर कांग्रेस जो है हाइप क्रिएट ना करे, कोई पैनिक ही पैदा ना करे समाज के अंदर कि ये थोड़े समय की बात है, ये थोड़े समय के बाद आपको पेट्रोलियम का दाम घटता हुआ नजर आएगा।
मैं मानता हूँ पहले भी होता होगा, तो तब बीजेपी के लोगों को ये सारे फैक्टर नहीं दिखते थे। और जब 140 डॉलर पर बैरल क्रूड ऑयल होता था, उसके बाद भी सत्तर रुपए तेल मिलता था, पेट्रोल मिलता था। आज सत्तर डॉलर उसका आधा है, उसके बाद भी अस्सी रुपए पेट्रोल बेच रहे हैं। और मुझे लगता है कि अभी दस साल पहले भी ठंड पड़ती होगी यूरोप में। तो ये सारे फैक्टर चार साल में ऐसे करते हैं जैसे चार साल में ही ठंड पड़ना शुरू हुई यूरोप में, तभी दाम बढ़े इंटरनेशनल क्रूड ऑयल प्राइस के।
जो मैं मनोज जी ने आज ये प्रोग्राम जो रखा है वो इसलिए भी रखा है कि पब्लिक को कम से कम इस प्रोग्राम के जरिए जो फायदे और नुकसान है वो बताए जा सके।
चार साल पहले वहां पर सूरज सर पे होता था, गर्मी पड़ती होती थी, कोई बर्फ नहीं थी। यही सब बातें कर रहे हैं। कहां तक ठगेंगे, कहां तक झूठ बोलेंगे, ये ढोंग वोंग छोड़िए, कहिए आप फेलियर हो गए और टैक्सेस डाउन करिए, किसी तरीके से इसे कंट्रोल करिए।
मैं उसके तहत ये बात कही है। अगर ये बात आपको मुनासिब नहीं लग रही है तो आप कहिए कि मैं गलत, अरे भाई मैं सुनिए, आप
ये जो आप कहते थे महंगाई डायन है, खाए जा रही है, डायन तो आपने पता नहीं, डायन से भी बड़ी कोई खतरनाक शय होगी वो बना दिया आपने।
तो लोगों ने माना ना, हमने हमने कहा, लोगों ने माना, हमने कहा उस पब्लिक, उस जनादेश को, उस जनादेश को आप समझने की कोशिश करिए, उस जनादेश को सुलेमान साहब समझने की कोशिश करिए।
और क्या नारा देते थे, बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार। भैया ये नारा आप मत दे देना, आप पब्लिक तैयार बैठी हुई है, जाइए आप जाके नारा दिए तो बताएगी पब्लिक आपको, आपके जो कैंडिडेट जाएंगे ना लड़ने चुनाव, उनसे कहना ये वाला नारा दे दें इस बार, तब समझ में आएगा आपको।
अरे साहब क्यों हम नारा तो हम नारा सबका विकास और सबका साथ, हम नारा, अब आप आपके आप आप अपने नारे बुलंद करिए ना, आप हमारे नारे के बारे में क्यों सोचते हैं?
कहा क्या बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, अरे अब ये नारा देना चाहिए, हमें क्या पता था आप ये, भारत को नहीं पता था आप ये कह रहे हैं कि भाजपा के नेताओं से बेटियां बचाओ। आपके यूपी का विधायक वो चार्जशीट हो गया रेप एक्यूज्ड है माइनर का, उसके बाप को कस्टडी में मार दिया, कथुआ में बच्ची का बलात्कार कर दिया, गुजरात में वाइस प्रेसिडेंट बलात्कार आरोपी हैं।
आपके पास कोई नारा है? आपके पास कोई नारा है? आपके पास एक ही नारा है कि कोई भी बनेगा गांधी परिवार से बनेगा, राजा बने, सुनिए, राजा बनेगा तो गांधी परिवार से, रंक बनेगा तो देश से।
वो एक्चुअली नारा आपका यह था भाजपा से बेटी बचाओ। ये नारों में जो झोल आपने दिया है हम समझ नहीं पा रहे थे, ना देश समझ पाया, वो सारे झोल में फंस गए सब।
नहीं, आप आपके पास नारा है तो आप वो नारा बुलंद करिए ना।
इस बार झोल में नहीं फंसेंगे, ये नारे देना मत, पब्लिक तैयार बैठी है बिल्कुल।
अरे आपके पास नारा है सुलेमान साहब तो वो बुलंद करिए, आप मेरे नारे के पीछे क्यों पड़े हुए हैं?
ना ना ना, झोल जो दिया नारों में वो झोल बताएगी पब्लिक। जाइए जाके इस बार देना ये नारा, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, अब की बार मोदी सरकार, बहुत हुई महंगाई की मार, ये पता चलेगा इस बार।
अरे मैं हमारे नारे के पीछे क्यों पड़े हुए हैं? आपके पास कोई नारा है? आपके पास ना नर है ना नारा है, आप क्या करिएगा फिर?
तैयार बैठे हैं लोग, महंगाई डायन जो कहते थे।
अरे भाई आपके पास ना नर है ना नारा है, आप क्या करिएगा?
बिफिटिंग रिप्लाई मिलेगा आपको, जो आपने ज्यादती करी है अप्रोप्रिएटली जनता जवाब देगी, देश की फिक्र मत करिए और ये एरोगेंस और घमंड छोड़ दीजिए।
आप सुलेमान साहब, आप आप सुनिए, आप पढ़े लिखे एकदम, आप पढ़े लिखे, आप जीनियस आदमी, आप वैसे जीनियस आदमी को ये लोग एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, यही बहुत बड़ी एक त्रासदी है इस देश में।
एक्सप्लॉइट, लोगों को आपने ठग लिया, लूट लिया, नोटबंदी कर दी, डेढ़ सौ लोग मार दिए, इकोनॉमी तबाह कर दी, छोटा कारोबारी खत्म कर दिया, एक्सपोर्ट खत्म कर दिया।
हाँ और क्या, आप लोग आप लोग आप लोग आप लोगों के अंदर कांग्रेस में कांग्रेस में आप जैसे लोगों को देख के हमें ये लगता है कि काश ऐसे लोग हमारे साथ होते और इनको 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 ये पता होता कि हमें देश के लिए क्या करना है।
झूठ की भी इंतहा होती है, कुछ रीजनिंग लेके आया करिए। पंद्रह लाख चवालीस हजार करोड़ रुपए को डीमोनेटाइज कर दिया, पंद्रह लाख इकतीस हजार वापस आ गए, तेरह हजार करोड़ वापस नहीं आए, बीस हजार करोड़ छपाई में खर्च हो गए।
सुलेमान साहब, आप आप फिर भड़क गए, आपको अच्छी बात हमने कही, आप फिर भड़क गए। आपको अच्छी बात कही ना, आप पढ़े लिखे हैं, आपको बुरी बात तो नहीं कही ना, आपको अच्छी बात कही ना, आपको मेरी बात चुभी?
क्या मिला आपको भाई? टेररिज्म खत्म हो गया, काला धन खत्म हो गया, तो ये भी फेल हुआ आपका। बेवजह में आपने डेढ़ सौ लोग मार दिए, शहीद हो गए बेचारे लाइन में खड़े खड़े।
अरे आप कांग्रेस और राहुल गांधी का नाम लेते ही आप लोग आप लोग कितनी बड़ी, हमने कहा ना, मनोज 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 जी ने आपने सवाल उठाया, हमने कहा कि हमारे लिए चिंता स्वाभाविक है, लाजमी है, हम इसकी चिंता करेंगे, हम बताएंगे, हम इसका हम इसका समाधान लेकर आएंगे, हम इस समाधान के जरिए पेट्रोलियम का दाम कम करेंगे, हम उसमें लगे हुए हैं।
कहा यज्ञ है ये, यज्ञ, ये यज्ञ था ये, बताइए। और गुजरात में पांच दिन में जिसमें अमित शाह, वो डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव बैंक जिसमें पाए वो डायरेक्टर हैं अमित शाह जी, पांच दिन में साढ़े सात सौ करोड़ रुपए कैसे जमा हुए? मैं तो नहीं समझता कौन, एक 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 कैशियर होता है एक बैंक में, साढ़े सात सौ करोड़ रुपए गिने कैसे गए पांच दिन में, मैं ये नहीं समझ पा रहा हूं, इसका जवाब दे दिए।
हमने मनोज जी को यह भी बताया, आपने ये बताया, आपने ये बताया, आपने ये बताया कि कांग्रेस जो है पेट्रोलियम, आप कह रहे हैं कि हम विरोध करेंगे, अरे क्यों विरोध करेंगे भाई?
अरे कांग्रेस को मत कोसो, कांग्रेस गई, साढ़े चार साल हो गए, छह महीने रह गए चुनाव में, सवाल आपसे होगा।
हमने कोई बढ़ाया है, हमने कोई घोटाला किया है, हमने कोई अनाज घोटाला किया है क्या यार?
ये ये आप बिल्कुल एक लूजर लगते हैं जब आप कांग्रेस के बारे में बताना शुरू करते हैं।
सुनो, विदेश विदेश मंत्री नटवर सिंह जी ने क्या किया था?
कांग्रेस कांग्रेस से लोग नाराज हुए 2012-13 के बाद, तभी तो कांग्रेस हारी।
विदेश मंत्री नटवर सिंह जी ने क्या किया था? आप लोग इस चीज के लिए भूल जाते हैं, बहुत जल्दी भूल जाते हैं।
अब आपका नंबर है जवाब देने का, और उसके बाद भी इतने बुरे हालात में कांग्रेस की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी थी।
माफ कीजिएगा सुलेमान साहब, आप जैसे लोग, मैं सही कह रहा हूं, मैं सही कह रहा हूं, आप लोग इस देश के लिए अच्छा कर सकते हैं, लेकिन कांग्रेस के नाम पर जो ये आप लोग काम कर रहे हैं ना, ये बिल्कुल निहायत देश हित में नहीं है, ये देश हित में नहीं है, इसको मानिए सुलेमान जी, मानिए, आप पढ़े लिखे एक नौजवान आदमी होके आप इस तरह की बात सोचिएगा तो हमारा देश पीछे चला जाएगा।
एक झूठ का प्रोपेगेंडा आपने बनाया था, उसका भी इफ़ेक्ट पड़ा। अब ये बहुत दिन नहीं चलेगा आपका। देश ये देशभक्ति वक्ति आप फर्जी देशभक्तों से नहीं सुननी है हमने। फर्जी देशभक्ति नहीं सुननी है, जो अंग्रेज़ों के चापलूस थे उनसे नहीं सुननी है। कांग्रेस ने देश देश के लिए लड़ाई लड़ी थी, स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ी थी, इंडिपेंडेंस मूवमेंट में कांग्रेस ही कांग्रेस थी, आरएसएस के आपके लोग जो थे वो अंग्रेज़ों की चापलूसी करते थे, तो आप हमें देशभक्ति के नारे मत दें।
देश को आगे बढ़ाना है, इसके लिए कोशिश करिए कि जो समस्या है उसके ऊपर कुछ अच्छा लिखिए, कुछ अच्छी बात बताइए। हमने आपको कहा कि क्रूड ऑयल, आप जानते हैं मैंने क्यों कहा कि देश में लोगों के अंदर ये पैनिक ही ना हो कि ये रेट जो है बढ़ता जाएगा।
पैनिक? पब्लिक, अरे भैया एंड्स नहीं मीट कर पा रही है, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में परेशानी हो रही है, आप कह रहे हैं पैनिक मत करो, क्या चाहते हैं आप?
मैं ये बताना चाह रहा हूं कि एक से डेढ़ महीने के बाद ये जब कंजम्पशन कम होगा, ये त्रिपाठी जी से पूछ लीजिए आप।
यही कहते थे डीमोनेटाइजेशन ये लॉन्ग रन में बड़ा अच्छा होगा, लॉन्ग रन में पता चला दो साल बाद की बर्बादी पे की कगार पे खड़े हैं हम, बिल्कुल बर्बादी के दहाने पे खड़े हैं।
ये सुनिए, वो आपके साथ आज हमारे आदरणीय आदरणीय पेट्रोलियम के हमारे साथ आदरणीय त्रिपाठी जी हैं, पेट्रोलियम के पूर्व सचिव हैं, उनसे पूछिए कि ये हकीकत है या नहीं है, ये देखिए, फिर आप चौकसी पे चले गए।
अब आप कहते हैं आगे पैनिक मत करो, क्या चाहते हैं? लूट के बेच दोगे? ललित मोदी, नीरव मोदी, मेहुल चौकसी को सब पैसा देके भगा दोगे देश से? क्या चाहते हो?
आप अपने राहुल गांधी और सोनिया गांधी जी के बेल की बात नहीं करते हैं, जेल और बेल की बात अपने नेताओं, आपके नेता बेल पे हैं, आपके दस नेता इस
इन इन पे एक्शन नहीं होता है। ललित मोदी, मेहुल चौकसी, नीरव मोदी, ये क्या खास है आपके? इन्हें भगा दोगे और पैनिक नहीं
अजय
समय बेल पे हैं, आप
करें।
बंसल असल में बीच में फंसे हुए हैं, वो कभी इधर देखते हैं कभी उधर देखते हैं। बंसल साहब, कुछ बातें आपके मन में अभी आ रही थी, आप पूछना चाहते थे, बताएँ।
नहीं, मैं ये चाह रहा था कि जैसे कि त्रिपाठी जी ने कहा कि दो मुद्दे हैं कि रिफाइनरी कम करे और डीलर मार्जिन कम करे। मैं ये जानना चाह रहा था कि डीलर मार्जिन तो बहुत थोड़ा सा है, हम लोगों को तो परसेंटेज भी नहीं मिलता है, फिक्स मिलता है और वो बहुत कम है, और जैसे दाम बढ़ता है तो हमारा लॉसेस बढ़ता है, क्योंकि जो पेट्रोल डीजल है वो उड़ता है, और वो जो साठ रुपये लीटर था और एक हज़ार लीटर उड़ता था तो साठ हज़ार रुपये का उड़ता था।
हम्म।
और आज आज आ, आ, वो तो हमें जो है वो पच्चीस हज़ार रुपये के पर मंथ के हिसाब से 170 के एल पे कैलकुलेट होता है हमारा कमीशन।
पर लीटर कितना मिलता है वो तो बता दीजिए। नहीं नहीं, एक लीटर पे कितना मिलता है सर?
चलिए मुद्दा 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 ये है, वो एक लीटर पे हमें पंद्रह पैसा मिलता है, फिफ्टीन पैसा एक्चुअल डीलर के जेब में जो जाता है।
एक लीटर पे कितना मिलता है अजय जी, ये बता दीजिए आप। हैं?
और जहाँ तक कम करने की बात है तो हमारे बीजेपी के प्रवक्ता और कांग्रेस
इन्हें डीलर से परेशानी है मनोज जी, क्योंकि इन्होंने ये कहा था कि सारे पेट्रोल पंप्स पे मोदी जी की तस्वीर लगेगी,
महेश जी, आप
के प्रवक्ता ये कहें
जिस
अजय बंसल को
कि
पे दबाव बना रही थी
एक लीटर पे
जैसे तीन स्टेट में
सरकार।
कितना कमीशन मिलता है
पेट्रोल पंप की
या इक्कीस स्टेट में
इसकी चिंता कर रहे
जिनकी
कम कर दें
हैं।
फ्रेंचाइजी थी उन्होंने
तो और अच्छा अच्छी बात है।
अरे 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 सरकारें एक लीटर पर कितना टैक्स ले रही हैं जनता से।
और टैक्स की
अगर ये देश के राजनेता और देश की सरकारें समझ जाएं तो मुझे लगता है परेशानी अपने आप में खत्म हो जाएगी। बंसल साहब।
तो बेसिक मुद्दा ये है कि हमारा जो टैक्स स्ट्रक्चर है, हर एक सरकार ने एक डेवलपमेंट के लिए एक बजट रखा है जिसको कि उनको पैसा पूरा करना है।
हम्म।
बात चाहे वो एक इस साथ की हो या उस साथ की हो, बात उनको पैसा चाहिए और एक डेवलपमेंट उसके बिना नहीं हो सकता। और उस डेवलपमेंट के लिए पेट्रोलियम सेक्टर सबसे एक आसान और साध्य जरिया है जिससे कि उनको शॉर्ट शॉर्ट एक एक रेवेन्यू जनरेट होता है। अब इस रेवेन्यू को कब तक किया जाए, चाहे वो पिछली सरकार थी चाहे इस सरकार है, वो दोनों चाहे राज्य सरकार है और सेंट्रल सर, की सरकार है, वो इससे इससे वो रेवेन्यू, जैसे कि त्रिपाठी साहब की बात बार बार आ रही है कि उन्होंने कहा कि भाई अब पेट्रोल पंपों को टैक्स कलेक्टर कह के रूप में कहा गया, तो बेसिकली इसको जो ट्रेड है इसको कहाँ पर हम लोग इसको ले जा रहे हैं, हम टैक्स कलेक्शन की तरफ ले जा रहे हैं या इसको पब्लिक के हित में ले जा रहे हैं। आज जबकि ये जानते हैं कि इस पेट्रोल सेक्टर से ही सब चीज़ें जुड़ी हैं, महंगाई जुड़ी है और सब चीज़ें जुड़ी है, और जो इसमें कोई उछाल होता है दाम में तो बहुत परेशानी होती है। तो यहाँ पर किसी न किसी तरह हमें एक नीति बनानी होगी, या ये अब आज सत्ता में है हमारे साथी।
बिल्कुल ठीक है। त्रिपाठी साहब, त्रिपाठी साहब से पूछ रहे थे, त्रिपाठी साहब इन्हीं मुद्दों पर केंद्र में एनडीए की सरकार आई और ऐसा नहीं है कि सब कुछ जानते हुए लोगों की जन भावनाओं को समझते हुए, क्योंकि ये सरकार तो लोगों की जन भावनाओं को बहुत अच्छे तरीके से समझती है, क्योंकि इलेक्शन को उस मैनेजमेंट से भी लड़ती है और लोगों के गुस्से को, लोगों की जन भावनाओं को समझ भी रही होगी। मुनाफा तेल कंपनियों का कितना है? एक अनुमान है कि 2018-19 में करीब दो लाख संतानवे हजार आठ सौ पचास करोड़ सरकार की कमाई हो सकती है और सरकार इसको जानते हुए भी अभी तक कोई कदम नहीं उठा रही है, प्रयास कर रही है, मंथन कर रही है। तो एक रणनीति भी हो सकती है, क्योंकि ये सब मानते हैं कि राजकोषीय घाटा कम करने के लिए ज़रूरी है, तो चलिए इसको सह लिया जाए और जब चुनाव नज़दीक आएगा तो कोई पॉलिटिकल डिसीजन, पॉलिटिकल फैसला ले लिया जाएगा। लेकिन सरकार की भी मजबूरी है कि इस पैसे को तमाम ऐसी योजनाओं में खर्च किया जाए। तो आप मानते हैं कि सरकार समझ रही होगी और समझते हुए वो सब कुछ जानते हुए भी इसकी भी प्लानिंग बना रही होगी?
सही बात है, सरकार में बहुत बड़े बड़े विशेषज्ञ हैं, सरकार को ये सारी चीजें अच्छी तरीके से पता है और सरकार इस बात को देख रही है कि चूंकि पहले तेल की कीमतें काफी ज्यादा हो गई थी, जैसा मैंने कहा 140 डॉलर तक पहुंच गई थी, और यद्यपि उस समय टैक्स की रेट कम की गई थी, फिर भी पेट्रोल की कीमतें 70-75 के बीच में आ गई थी अपने पीक पर।
जी। हम्म।
तो एक लोगों में धारणा होती है हर चीज की कीमत बढ़ती है, लोगों की एक कैपेसिटी उसको एब्जॉर्ब करने की बन जाती है। तो अभी भी सरकार देख रही है कि ये एक इनइलास्टिक डिमांड है, इसके बिना लोगों का काम नहीं चलता है, जिसको पेट्रोल डीजल चाहिए वो खरीदेगा, ये रोजमर्रा की चीजें हैं।
हम्म।
तो और कहाँ तक लोग ले जा सक, कहाँ तक कीमतें बढ़ सकती हैं, तो इसलिए सर एक तो ये बात है। दूसरी बात है, जैसा मैंने कहा, इससे आसान कोई टैक्स नहीं है, इससे आसान और इससे अच्छा इतना इतनी मात्रा में प्राप्त होने वाला कोई अन्य टैक्स सरकार के पास ना तो केंद्र के पास है ना राज्यों के पास है, और उनके खर्चे स्वाभाविक है कि बढ़ते गए हैं, अन्य स्रोत उनके बढ़े नहीं हैं, इसलिए उनको <laughs> इसमें काफी कठिनाई है इसकी रेट को कम करने में।
हम्म। सुलेमान साहब, एक बड़ा अमाउंट है सरकार के पास, और स्वाभाविक तौर पर आप देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी जानते हैं, अमित शाह को भी जानते हैं, इनकी वर्किंग को जानते हैं, और ऐसा नहीं है कि देश की जन भावनाओं को ये नेता नहीं समझते हों। अगर उसके बावजूद भी अब तक सरकार कुछ नहीं कर रही है, या देश के वित्त मंत्री या देश के पेट्रोलियम मंत्री कहते हैं कि हमारा इसमें कोई योगदान नहीं है, बाहरी योगदान के कारण ऐसा हो रहा है, तो समझिए कि उसकी रणनीति भी बन रही होगी।
देखिए, 11 लाख करोड़ रुपए चार साल में मोदी जी की केंद्र सरकार ने 11 लाख करोड़ रुपए एक्सेसिव टैक्सेस में ज़्यादा टैक्स लेके जनता से, देश से जमा किया है और देश की जेब काटी है।
हम्म।
इसका सवाल जनता लगातार पूछ रही है क्योंकि पेट्रोल डीजल पे दाम बढ़ रहे हैं। सारे वादे झूठ साबित हुए, जुमले साबित हुए। 15-20 लाख रुपए मोदी जी ने कहा था अकाउंट में डालेंगे, आज तक नहीं डाले, हम इंतजार कर रहे हैं। किसानों से कहा था एमएसपी प्लस 50% देंगे, वो भी नहीं दिया। तमाम कहा कि पाकिस्तान चाइना को उनकी जवाब जबान में जवाब देंगे, तो भाई कश्मीर में हमने देखा क्या हाल हुआ, साढ़े तीन साल इनकी स्टेट में भी सरकार रही, आखिर में सरकार छोड़ के भाग गए, इनके बस की नहीं रही।
सुलेमान साहब, वो आपसे पूछ रहे हैं, जो सवाल पूछ रहे हैं उसका जवाब दे दीजिए। तो सब बात आपके नेता कह कह ही रहे हैं ना पार्लियामेंट के फ्लोर पे। अभी तो आपको ये बताना है कि जो वो पूछ रहे हैं उसका जवाब दे दीजिए।
तो हमने हर उस पे फ्रंट पे देखा, दलितों पे ज्यादती, काउ लिंचिंग, हर इशू पे ये पूरी तरह इकोनॉमी बर्बाद कर दी, ये फेल हो गए।
अरे साहब, वो जो पूछ रहे हैं उसका जवाब दे दीजिए ना।
तो मेरी समझ नहीं आ रहा है कि जवाब क्या देंगे।
मनोज जी ने एक बड़ा स्ट्रेट आपसे सवाल किया, उसका आप जवाब नहीं दे रहे हैं, जिसके ऊपर मैं अपना, अपनी बात रखता, अपनी राय रखता, वो आप नहीं बात कर रहे हैं।
मेरा ये इनको सुझाव है सरकार को, इनके प्रवक्ता के जरिए, कि जितने दिन भी बचे हैं छः सात महीने, उसमें अच्छा काम करें जिससे कुछ थोड़ा बहुत आप संभाल सकें। नहीं तो आपने जो प्रोमिसेस किए थे, जितने बड़े बड़े आपने वादे किए थे, मैं समझता हूँ आपकी नियत ही नहीं थी, आपने सिर्फ इतने बड़े वादे इसलिए किए थे जिससे आप सत्ता में आ सकें।
सर, आप हमारी प्रोमिसेस की आपकी बात करें, हमारी प्रोमिसेस की, हमारे इरादे और हमारी नीयत के ऊपर आप
आपको मालूम था कि ये अचीवेबल नहीं है, लेकिन आपने लोगों को बेवकूफ़ बनाया और बड़े-बड़े वादे किए।
सुनिए, आप हमारी नीति और नीयत पे सवाल खड़ा कर रहे हैं ना, मैं एक छोटी सी आपको बात, एक छोटा एक छोटा सा उदाहरण देके आपको समझाना चाहूँगा।
अब जब आप बिल्कुल फेल हो गए तो अब आप, आप कहते हैं बहुत अच्छी सरकार चल रही है। तो ये आज भी लगातार उसी एरोगेंस में, सत्ता के नशे में वही बात कहे जा रहे हैं, ये नहीं समझ रहे हैं कि देश के आम लोग इनके खिलाफ हो चुके हैं।
अगर आप मुझे एक मिनट का टाइम दे दे सुलेमान साहब, तो एक अच्छी बात, एक अच्छी बात आपकी जानकारी में लाना चाह रहा हूँ, एक अच्छी बात आपकी जानकारी में लाना चाह रहा हूँ, अगर एक मिनट का मुझे आप टाइम दे दे तो इजाजत है?
बोलिए बोलिए महेश जी,
सात हजार करोड़ रुपए स्विस बैंक में बढ़ गए एक साल में, वो किसके पैसे हैं ये तो बता दिए।
सुनिए सुनिए सुनिए, 2015 से पहले, 2014 से पहले, 2014 से पहले जैविक ईंधन पे पूरी तरह से उसके परीक्षण पे, एक्सपेरिमेंट पे पर, मनोज जी एक अच्छी बात अगर मैं इनसे, इनके अगर एक अच्छी बात इनको अगर मैं बता दूं या इनके जानकारी में ला दूं
सात हजार करोड़ स्विस बैंक्स में पिछले एक साल में बढ़ गए, वो किसके पैसे हैं? काला धन लाए विदेशों से नहीं लाए? बताइए। सात हजार करोड़ स्विस बैंक्स में एक साल में बढ़ गए और विदेशों से धन लाना तो छोड़ दिए जो पंद्रह बीस लाख रुपए हर भारतीयों को मिलना थे, और आपने बाहर भिजवा
बता दीजिए, बता
तो ये कोई
दिए।
दीजिए,
कभी नीरव मोदी को दस हजार करोड़ के साथ भिजवा दिया,
बुरी बात होगी क्या?
बता दीजिए, बता दीजिए, महेश जी कुछ
कभी मेहुल
मैं आपको ये
पूछ रहे हैं, बोल रहे हैं।
चौकसी को भिजवा दिया।
कहना चाह रहा हूं कि 2014 से पहले ये इनिशिएटिव अगर मनमोहन सिंह गवर्नमेंट या कांग्रेस गवर्नमेंट ले ली होती कि जैविक परीक्षण जो, ये जो जैविक ईंधन की जो परीक्षण पर रोक लगी हुई थी, जिसको हमने 2000 में आते के साथ ही एक फैसला लिया कि इसके ऊपर से हटाओ, उसका नतीजा आज कहीं ना कहीं दिखाई दे रहा है कि नहीं?
मेहुल चौकसी को प्रधानमंत्री मेहुल भाई कहते हैं, कभी आपने ललित मोदी को भिजवा दिया, कभी विजय माल्या।
आज उस जैविक ईंधन के ज़रिए हमने हवाई जहाज़ उड़ाया या नहीं उड़ाया? हमने उसको कहीं ना कहीं पेट्रोलियम पदार्थ की जो हमारी कमी है, जो अभाव है, जिसके वजह से हम इस तरह की चीज़ों को झेल रहे हैं, उसको कमतर करने की कोशिश कर रहे हैं कि नहीं उस कठिनाई को?
आप इस चीज को क्यों नहीं समझने की कोशिश कर रहे हैं कि आपको देश हित में जो, आपको देश हित में जो बात कहनी चाहिए, आप समस्या का, आप समस्या का सिर्फ डिस्कशन करना चाहते हैं, आप तिल को ताड़ बनाना चाहते हैं, लेकिन आप कोई समाधान नहीं देना चाहते हैं।
अच्छा, आप ये नहीं मानेंगे कि टैक्सेस आपने 400% चार गुना डीजल पे बढ़ा दिए और दो गुना पेट्रोल पे बढ़ा दिए, ये आपने सही किया, आप इसे सही मानते हैं। ये कहिए आप घूम घूम के पूरे देश में कि पेट्रोल डीजल का दाम
आप
महेश
बिल्कुल सही है,
समाधान दे दीजिए।
जी, महेश जी आपसे एक मेरा सवाल है, संक्षेप में जवाब चाहूंगा।
हर भाजपा का लीडर।
क्या जल्द ही पेट्रोल डीजल के जो बढ़े हुए दाम है उनमें कटौती होगी, जीएसटी में शामिल किया जाएगा?
देखिए मनोज जी, मैं आपको एक दावे के साथ बात कह रहा हूं कि आज जो हालात हैं उस हालात में बहुत बड़ा ड्रास्टिक चेंज जो है अगले एक दो महीने में आपको देखने को मिलेगा।
चलिए इंतजार करेंगे, इंतजार करेंगे, क्योंकि अगर नहीं हुआ तो चुनाव में बड़ा मुद्दा होगा और ये सरकार भी जान रही होगी, रणनीतिकार भी जान रहे होंगे। हालांकि 10 तारीख को विरोध प्रदर्शन है, विरोध प्रदर्शन में देखना होगा कि जनता क्या साथ देती है, लेकिन ये जनता की नब्ज है जिसे पकड़ने की कोशिश कांग्रेस ने की है, लेकिन सरकार क्या इसका हल निकाल पाएगी उसके लिए हम थोड़ा सा इंतजार करते हैं। फिलहाल इतना ही। चर्चा में सभी मेहमान मेरे साथ मौजूद रहे, सबका बहुत बहुत शुक्रिया। खबरों के सफर में इतना ही, बाकी खबरों के लिए चलते रहिए समय के साथ।